Hello everyone, welcome back to our channel Billion Education, where we aim to reach and teach billion population. So guys, हम लोग पार्ट कर रहे हैं किसका? थियोरेटिकल साइकोलॉजी का। इसके हमने ऑलरेडी तीन पार्ट कवर कर लिए हैं। अब जो नेक्स्ट पार्ट है वो है कॉग्निटिव साइकोलॉजी। मेक श्योर आप ये वीडियो को ज़रूर देखें क्योंकि यही आपका बेस बनेगा ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के लिए। आपके ये सब चीज़ें आप वहाँ पे वापस से पढ़ोगे तो ये चीज़ वापस से पढ़ना है, इससे अच्छा आप अभी कर लो इसे। अब इसके बाद का जो रहेगा वो रहेगा अप्लाइड वाला पार्ट। जो बच्चे आप लोग कमेंट सेक्शन में लिख रहे हो कि अप्लाइड पार्ट, तो ये पहले हम पढ़ लेंगे थ्योरी, देन हम एप्लीकेशन पार्ट में जा सकते हैं। Cognitive psychology focuses on higher mental process such as thinking, reasoning, decision making. Higher mental process मतलब जहां आपके दिमाग के ज़्यादा ज़रूरत होती है। कुछ चीज़ें जेन्युइन होती हैं, जैसे जी हमारा उठना बैठना खाना पीना, ये सब जेन्युइन चीज़ें हैं, इसमें हमें फोर्स नहीं करना। लेकिन थिंकिंग अगर हम लोग कर रहे हैं या तो हमें कोई डिसीजन, तो उसमें हम लोग को जानबूझ के दिमाग को यूज करना पड़ता है, तो वो सब आता है कॉग्निटिव साइकोलॉजी का। या तो मैं सिंपल वर्ड में बोलूँ तो ऐसी चीज़ें जहाँ पे मुझे सोच समझ की ज़रूरत होती है, जहाँ पे मैं अपना दिमाग यूज़ करता हूँ। हमारे मॉम डैड जैसे बोलते हैं दिमाग यूज़ कर अपना, वो दिमाग यूज़ करना। So it is concerned with the study of attention, perception, language development, thinking, memory and problem solving. ये सारी चीज़ें आप लोग को आती हैं किसके अंदर? कॉग्निटिव साइकोलॉजी के अंदर। ये सब के अंदर एक एक आपको पैराग्राफ, एक एक टॉपिक है। अटेंशन मतलब फोकस होके काम करना। अटेंशन का मतलब क्या होता है? क्या आप एक साथ दो काम कर सकते हैं, तीन काम कर सकते हैं? जी हाँ, तो ये सब अटेंशन के टॉपिक में है ट्वेल्थ के। परसेप्शन, परसेप्शन मतलब मुझे क्या लगता है, वो सारी चीज़ें। उसके बाद लैंग्वेज डेवलपमेंट, ये जी हाँ लैंग्वेज डेवलपमेंट एक पार्ट है कि आप लैंग्वेज कैसे समझते हो, कैसे आप खुद पढ़ते हो और कैसे दूसरों को बता पाते हो, तो ये पूरे लैंग्वेज डेवलपमेंट। थिंकिंग, तो थिंकिंग के भी बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, थिंकिंग में क्या क्या अलग अलग चीज़ें हैं। फिर उसके बाद स्टोर करना और मेमोरी करना, उसके बाद प्रॉब्लम सॉल्विंग आते हैं जहाँ पे आप डिसीजन मेकिंग करते हो, ठीक है ना। तो ये सब बहुत डिटेल में हमारे, अगर आपको जानना है तो हमारा फोर्थ चैप्टर है ट्वेल्थ का, आप अभी से जाके कंटिन्यू तैयारी कर सकते हो। हाँ, आप लोग वेट भी क्यों कर रहे हो? अगर जो लोग दिमाग से तेज हैं और वो लोग का सिलेबस होते जा रहे हो तो आप जाके ट्वेल्थ का साइकोलॉजी देख सकते हैं। साथ ही ये लॉकडाउन के अंदर आप लोग बहुत सारा सिलेबस कवर कर लोगे, नेक्स्ट ईयर आप किसी और प्रोडक्टिव चीज़ में लगा सकते हो। जैसी आपकी सोच है, जैसा आप लोग करना रहे उस तरह से फॉलो कर सकते हैं। तो some of the topics of research in this field could be how does memory disruption occur. Memory disruption मतलब क्या? चीज़ें भूल जाना, या तो वहाँ पे हम लोग जो चीज़ें याद करके नहीं रख पाते, बहुत छोटे शॉर्ट टर्म मेमोरीज लॉस होता है ना, वो सारी चीज़ें। तो वो सब डिस्ट्रप्शन कैसे होते हैं, what are different types of learning styles and learning disorder. Learning styles मतलब लोग अलग-अलग, कुछ लोग जैसे कि प्रैक्टिकली करके सीखते हैं, कुछ लोग डायग्राम बना के सीखते हैं, कुछ लोग ओरली ही सीख जाते हैं, और कुछ लोग को, आ, सॉन्ग के थ्रू सीखते हैं, आ, कोट्स के थ्रू सीखते हैं। तो ऐसे अलग-अलग लर्निंग की स्टाइल होती है। लर्निंग खुद में बहुत अलग चीज़ है, लर्निंग भी अलग चीज़ है। ये सब का सब आप फोर्थ चैप्टर में ट्वेल्थ में पढ़ोगे। उसके बाद व्हाट कॉजेज देम, फिर what leads to speech impairment, बोल ना पाना क्या होता है, क्या रीजन होता है उसके लिए, how does the decision making mechanism work. ये सबका आंसर आप लोग को ट्वेल्थ में, तो ये आप लोग को ना ट्वेल्थ के लिए तैयार कर रहे हैं कि वो जो क्वेश्चन हमने पढ़ा था इलेवेंथ में वो ट्वेल्थ में, इस तरह से। तो ये सब देखें, सा-, आप लोग को बताया कॉग्निटिव साइकोलॉजी का पार्ट ये सब है, ठीक है। तो आप इसे याद कर सकते हैं, ठीक है। जैसे भी आप लोग बनाना चाहें तो हैम करके हैम पीएलटी या पीटीएल, हैम मतलब यहाँ से ह्यूमन इंटेलिजेंस बना सकते हैं, फिर आप यहाँ से attention, memory, perception, learning, thinking, तो हैम पीएलटी ऐसे कुछ करके याद कर लीजिए, तो आपको छः, छः के छः याद जाएंगे। अब नेक्स्ट चलते हैं हम लोग एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी पे। एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी अगेन ये सेम पार्ट है आपके, आ, ट्वेल्थ में भी। The experimental psychology psychologist tries to understand the fundamental causes of behaviour, ठीक है, कि फंडामेंटल मतलब सबसे बेसिक चीज़ें क्या हैं जो एक इंसान का बिहेवियर बनाती हैं। बोलने को तो हमारे बोलने को हम लोग हज़ार चीज़ें पॉइंट आउट कर सकते हैं, ये भी रिस्पॉन्सिबल, ये भी रिस्पॉन्सिबल, ये भी रिस्पॉन्सिबल, लेकिन कौन सी ऐसी चीज़ है जिससे हमारा बिहेवियर तैयार होता है। They conduct experiment to study how people react to sensory stimuli and perceive the world. Sensory मतलब जो मेरे सेंसेस हैं, मेरे पास सेंसेस ना, आप लोग बोलते हैं ना पांच सेंसेस हैं, तो आप उनके नाम लिख दीजिए पांच सेंसेस के अभी, ठीक है। तो वो जो सेंसेस हैं वो आ, मुझे जो स्टिमुलाई, जो चीज़ें मुझे बता रही है उनको मेरे बिहेवियर के अंदर मुझे कैसे वो लोग तैयार करती हैं और मैं कैसे डिसीजन बनाता हूँ, ये सब चीज़। एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी स्टडीज, तो ये साइकोलॉजिस्ट क्या करते हैं, यही चीज़ हम लोग को देखते हैं। कुछ हम लोग को ऐसा जानबूझ के एक लैब में लेके जाएंगे, अगर मुझे अपनी साइकोलॉजी चेक करवानी तो मुझे लैब के अंदर लेके जाएंगे और वो सब चेक करेंगे। जनरली जो गवर्नमेंट एग्जाम जैसे सीडीएस होते हैं, मिलिट्री एग्जाम होते हैं, पुलिस की एग्जाम होती है, वहाँ पे साइकोलॉजिस्ट बैठते हैं, वो लोग ये सब काम भी करने की कोशिश करते हैं। Experimental psychology studies how people learn and remember, reason and respond emotionally. तो कैसे ये सब सारी चीज़ें आप लोग करते हैं, एक्सपेरिमेंटल बेसिस पे आप लोग को किया जाता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो, ये आप लोग को बताते हैं अगेन ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में कि ये जो कुत्ते का खाना है, ये क्या करते थे जो एक्सपेरिमेंटल थे वो।
लर्निंग बताना चाहती, लर्निंग कैसे होती थी। ये क्या करते थे, पहले हमेशा ऐसे कुत्ते को ऐसे बांध के खाना देने के पहले बेल बजाते थे, तो बेल बजाने पे पाँच दस मिनट रुकते थे, फिर उसको खाना दे देते थे। बहुत दिन ऐसे किया, बहुत दिन ऐसे किया, तो इसकी लर्निंग हो गई थी इस तरह से कुत्ते की। तो क्या किया, एक दिन उन्होंने, एक दिन उन्होंने जस्ट बेल बजाया और खाना नहीं दिया, लेकिन और यहाँ पे वो चेक कर रहे थे इसके लार्वे, इसके जो सलाइवा है, सॉरी सलाइवा सिक्रीशन चेक कर रहे थे कि सलाइवा का सिक्रीशन कैसा है। तो हर बार वो जब घंटी बजने की आवाज़ सुन जाता था, भले खाना ना दे, उसका जो रिलेशन तो अब क्या था, हंगर था डॉग का, लेकिन वो रिलेट किससे कर रहा था, घंटी से, जी हाँ बेल से। तो बेल बजाया, फिर उसने खाना दे देते थे। अब एक दिन उन्होंने क्या किया, सिर्फ बेल बजाया, फिर देखा डॉग के मुंह से सलाइवा अपने आप सिक्रेट होना, जबकि उसने अभी तक खाना दिया ही नहीं था। पहले वो खाना देख के कुत्ता क्या करता था, अपना डॉग सलाइवा सिक्रेट करता था। तो इस तरह से एक्सपेरिमेंट के बेस पे बताते हैं कि लर्निंग कैसे होती है। It deals with such problems as sensation, perception, learning and memory. The method of investigation in this field is that laboratory experiment. Laboratory experiment मतलब आपको एक लैब में लेके जाएंगे, अगर आप ह्यूमन हो, ह्यूमन के ऊपर, एनिमल्स के ऊपर, सब पे करते हैं। इसी तरह माउस के ऊपर, माइस के ऊपर भी बहुत सारा एक्सपेरिमेंट किया गया है। तो एक्सपेरिमेंट साइकोलॉजी में वो पार्ट है। तो हमारा एक पार्ट और रह जाता है, हाँ, इवान पावलोव कंडक्टेड, देखिए classical learning, classical conditioning taking dog as his subject. तो लर्निंग थ्रू, इसको बोलते हैं लर्निंग थ्रू क्लासिकल कंडीशनिंग। इसमें थियरीज हैं, लर्निंग की थियरी जो मैं बोला था एक एक करके, ये अगेन आपके फोर्थ चैप्टर का पार्ट है सर। तो इवान पावलोव का वो थियरी है। ये हो गया हमारा वो पार्ट, हम लोग फिफ्थ चैप्टर कर रहे हैं इमोशन, वो भी ऑलमोस्ट डन हो चुका है, आधा पार्ट हो चुका है, आधा हो जाएगा। जो बड़े बड़े चैप्टर है वो स्टार्टिंग के first second third fourth and fifth है, वो हमारा हो चुका है। तो नेक्स्ट टाइम जो हम लोग कंटिन्यू करेंगे वो है सिक्स्थ वाला पार्ट, एबनॉर्मल साइकोलॉजी। तो बने रहिए हमारे साथ हर वीडियो में, और कोशिश रहेगी कि आपको जितना एंटरटेनिंग हम कंटेंट दे पाएँ वो देने की कोशिश करेंगे। अभी उतना हम लोग और ट्रायल और एरर मेथड पे, लेकिन हम लोग जरूर और इसे इंप्रूव करेंगे गाइस। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, have a great and nice day ahead. तो सायोनारा, लेकिन वादे के साथ कि मिलेंगे दोबारा।